देज रफ्तार से आपको दिन की आज हर खबर बताएंगे वक्त सो खबर का जिसमें होगी देश दुनिया पर नज़र दिल्ली बॉर्डर पर किसानों का अंदोलन जारी सरकार ने कुछ मांगे मानी लेकिन किसान मानने को तयार नहीं बादचीत और समझौते से पहले दिल्ली गाजिपूर बॉर्डर पर पुलिस ने दाखे किसानों पर आंसू गैस के गोले घंटों तक सड़त पर मचा रहा कोहरा आंसू गैस के अलावा पुलिस ने किसानों पर किया वाटर कैनन का इस्तिमाल पानी की बोच्छार के सामने टिके रहे किसान आंदोलन को रोकने के लिए किसानों पर पुलिस ने भंजी लाथियां दिल्ली यूपी बॉर्डर पर की गई कारेवाई किसान आंदोलन को एक सोर में विपक्षी दलो ने दिया समर्थन अजीच सिंग खुद किसानों से मिलने पहुँचे तो कॉंग्रेस ने वरकिंग कमेटी की बैठक में पिटाई पर निंदा प्रस्ताव पास किया मध्य प्रदेश में किसानों ने किया भूमी संसत का आयोजन एक्ता परिशत के बैनर तले दिल्ली के लिए जल्द करेंगे कूच एसपी कॉंग्रेस ने दिया है समर्थन भरतपुर में कॉंग्रेस विधाय की अगवाई में सैक्णों जाटों ने एससपी ऑफिस का घेराव कर दी गिरफतारी जाट अंदोलन करियों से मुकद्द में वापस लेने की माँ हैदराबाद में एक शक्स को बदमाशों ने बुरी तरह पीटा पत्थरों से मार कर किया घायल चीन ने अपना 69 नेशनल डे मनाया रंग बिरंगी रोष्णी में नहाए कई शहर चीन के मकाव में भी नेशनल डे के मौके पर हुई शानदार आतिश बाजी फायरवक्स देखने दुनिया भर से पहुँचे लोग देश आज मना रहा है बापू की जयनती पीम मोदी ने राजगाट पर महत्मा गांधी को दीश रधांजली राहुल और सोनिया गांधी भी पहुँचे एहमदाबाद के साबरमती आश्रम में बापू की एक सुपचासवी जयनती धूमधाम से मनाई गई राजजपाल, ओपी कोहली और उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल भी मौजूद रहे यूपी के सीम योगी आदित्यनाथ और राजजपाल रामनाईक ने लखनव में बापू को दीश रधांजली गांधी जयनती पर एम्स पहुँचे केंद्रिय स्वास्थे मंत्री जेपी नडड़ा, स्वच्चता ही सेवा कारेक्रम में की शरकर सैंतराश्ट्र के महसजिव एंटोनियो गुटेरेस भी पहुँचे राजगाट बापू को दीश रधांजली गांधी जयनती पर बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने पटना की गांधी मैदान में पद्यात्रा की, स्कूली बच्चों ने चलाई शराबंदी की मुहिब गांधी जयनती से पहले आंधर प्रदेश के विच्छा का पटनम में शर्म नाख हरकत, महात्मा गांधी की प्रतिमा तोड़ी जांच में जोटी पुलिस गांधी जयनती पर ठाने के कल्यान में स्कूली बच्चों ने दिया स्वच्छता का संदेश, लोकल ट्रेन को तिरंगे के रंग में रंगा देश के दूसरे प्रदानमत्री लाल बाहदुर शास्त्री का अभी जनम दिन आज, पीम मोधी ने जय जवान, जय किसान लिखकर दीश रधांज ली महराष्ट्र के वरधा में कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक का आयोजन वरधा से ही बापू ने दिया था अंग्रेसो भारत छोडो का नारा महराश्च्ट के वर्धा में सूनिया और राहुल गांधी ने खाना खाने के बाद खुद धोई प्लेट गांधी जैन्थी पर गांधी परिवार की सेवा कॉंग्रेस वर्किंग कमीटी की बैठक के बाद राहूल गांधी ने वर्धा में की पद यात्रा हजारों की संख्या में जुटे समर्थक 6 अक्टूबर से मध्य प्रदेश दौरे पर रहेंगे बीजेपी अध्यक्ष अमिट शाह 15 अक्टूबर तक 10 सिलों में कारिकरम नाकपूर में केंद्र सरकार के अखिलाफ कॉंग्रेस कारेकरताओं ने निकाली पद यात्रा सरकार के विरोध में नारे लगी चुनाव से पहले चित्रकूट से कॉंग्रेस ने निकाली राम पत्कमन यात्रा प्रदेश भर में राम से जुड़े मंदिरों पर जाकर जन जाकरन की योजना 36 गर्ण में सवर्ण OBC वोटरों को लुभाने के लिए उनके घर तक जाएंगे कॉंग्रेस कारे करता सभी जुलों में पिछला वर्ग सम्मेलन की तैयारी सपाक्स पार्टी लड़ेगी मध्यप्रदेश विधान सभा के चुनाव S.C.S.T.E. कानून में बदलाव के विरोध के बाद चुनाव लड़ने का एलान B.J.P. नेताओं के खिलाफ वजरंग दल का हवन कारेकरम कहा राम का नाम लेकर सत्ता में आए लेकिन राम मंदिर को भूले करनाटा के बेलगावी में कॉंग्रेस नेता के समर्थकों की दबं गई कॉलेज फंक्शन में ना बुलाने पर वाइस चांसलर को पीटा और तोड़ फोड़ की पुडुचेरी में उप्रा जपाल किरन बेदी और AIA डीम के विधायक के बीच नोगछोंक सरवजनिक कारेकरम के दौरान माइक बंद करने पर हुई बहस पाकिस्तान के मंत्री ने भारत को दी न्यूकलियर हत्यारों की गिदर भब की कहा भारत की वज़ह से बने हैं युद्ध जैसे हाला जम्मू कश्मीर में 15 आतंक्यों का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल सेना सूत्रों के मुताबे के नातंक्यों ने पुंच में घुसपैट की थी फिलहाल बढगाम इलाके में चुपे हैं श्री नगर के नौहट्टा में एनाईय की रेड टेरर फंडिंग मामले में एक शक्स को हिरासत मिलिया विवेक हत्याकांड की चश्मदीद सना को क्राइम सीन पर लेकर पहुंची साइटी की टीम सना का बयान भी किया गया दर्च यूपी के मुजफर नगर में मोहरम के जुलूस के दौरान हत्यार लहराने का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल मामला दर्चकर जांच में जुटी पुलिस बिहार के गया में पुलिस ने अंतर राजिय बैंक लुटेरिकों किया गिरफ्तार नौ मोबाइल, एक लैप्टॉप और संपत्ति के अकागजाद जब्त जारखन के लातेहार में सुरक्षा बलों को बड़ी काम्याबी, नकसलियों के बंकर को तबाह कर 16 हत्यारों का जखीरा बरामद मालदा में B.S.F. ने जब्त किये अवैध हत्यार, काली चौक से लगे बांगलादेश बॉर्डर से होती थी हत्यारों की अवैध तसकरी भोपाल में दो महिलाओं ने लाखों के जेवरात पर हाथ किये साफ, CCTV में कैद हुई वारदात राची पटना जंशादाबदी एक्सपेस में जी आरपी के जवानों की गुंडागर्दी, पैसे वसूलने का विरोध करने पर यात्री को चलती ट्रेन से नीचे भेंका मथ्य प्रदेश के खंडवा में दादा ने पोधी को सत्तार हजार उपए में बेचा, खबर मिलने पर पुलिस ने लड़की को छुडाया ग्रेटर नॉइडा की शारदा युनिवर्सिटी में भारतिय और अफगानी छात्रों में विवाद, दोनों पक्षों में मारपीड और पत्राव यूपी के रामपूर के पॉलिटेक्निक कॉलेज के होस्टल में छात्रों की बेरहमी से पिटाई, धरने पर बैठे छात्रों ने वॉर्डन के खिलाफ कारेवाई की मांगी भिवानी के रासिवास गाउं में छात्र के अपरहन के बाद पिटाई का वीडियो वाइरल चारों आरूपी छात्र गिरफतार विहार की कैमूर पुलिस का दिल्चस्प दावा, शराबंदी में जब्द की गई हजारों लीटर शराब पी गई चुहे भारत की गीदा गोपिनात बनी अंतराश्ट्रे मुद्राकोश की मुखे अर्थ शास्त्री, दिल्ली युनिवर्सिटी की रह चुकी हैं छात्र बागपत में शक्स ने किया धर्म परिवर्तन, अल्प संख्यक होने की वज़ह से योगी राज में इंसाफ ना मिलने का आरूप लगाया इलहबाद में बेयाट दिग्री धारक बेरोजगारों ने यूपी सरकार के खिलाफ किया प्रदर्शन, टीईडी परीक्षा के आवेदन का सर्वर ठप होने से नाराज की गर्मियों में पानी की किल्लत और मौनसून में बाहर की वज़ह से इस साल शिमला के परेटन उद्योग पर पड़ा बुरा सर, होटल कारोबारी परेशान रंगरंग परेड के साथ गोवाहाटी में मनाया गया पुलिस दिवस, जवानों के साथ डॉक स्कॉट ने लिया परेड में हिस्सा कॉलियर के पूटी कॉल्नी में अतिकरमन हटाने गए पुलिस टीम पर पत्राव, पुलिस के लाठी चार्ज में कई लोग घायर गुजरात के साबर कांठा में 200 फीट गहरे बोर्वेल में गिरने से डिर साल के बच्चे की मौद खेलते वक्त हुआ हाथसा गुजरात के गिर के जंगल में 18 दिनों में 21 बबर शेरों की मौद से संसनी, वन विभाग के मुताबिक आपसी लडाई में गई जान कोलकाता के दमदम में नगरपालिका के दफ्तर में धमाका पांच लोग जखमी, चेर्मेन का आरोप मुझे निशाना बनाया गया मुंबई में दही हांडी में हिस्सा लेने वाले 18 गोविंदाओं की टोली स्पेन के लिए रवाना, अंतर राश्ट्रिय हुमन पेरामिट प्रतियोगिता में होंगे शामिल स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने एटियम से एक दिन में कैश निकालने की सीमा 40,000 से घटा कर 20,000 रुपए की, एटियम से कैश ट्रांजेक्शन में धोका धड़ी की वज़ह से फैसला साही भक्तों के लिए खुशखबरी, दिल्ली से शेड़ी तक विमान सेवा शुरू प्रदेश के सिवनी में किसानने की आत्माहत्या, सरकार से फसल का भुकता ना मिलने और कर्ज सिधा परिशान ओडिशा के पारादीप में समुद्र में डूबे तीन चाद्र, स्वच्छ भारत कारिकरम में शामिल होने गए थे तीनों चाद्र दक्षन चीन सागर में अमेरिका के वार्शिप के करीब आया चीनी वार्शिप, अमेरिका ने दी कड़ी कारेवाई की चेतावनी ट्रेड बॉर के बीच ट्रंप ने चीन के साथ नहीं दिये नर्मी के संकेत कहा उम्मीद है भारत भी घटाएगा अमेरिके उत्पादों पर शुल्क इस्राइली नेवी और फिलिस्तीन समर्थकों के बीच जडब गोलीबारी में 37 प्रदर्शनकारी घायल स्पेन के बार्सिलोना में पुलिस के साथ स्थानिय लोगों की जडब स्पेन से कैटलोनिया को अलग करने की मांग कर रहे थे प्रदर्शनकारी इंडोनेशिया के सुलावेसी आइसलेंड पर पेट्रोल डीजल के लिए लगी कई किलोमीटर लंबी कतार भुकम्प और सुनामी के बाद से बादित है इंधन सप्लाई सेटलाइट से ली गई दसफीरों में देखी जा सकती है इंडोनेशिया की बरबादी शुकरवार को भुकम्प के बाद आई थी सुनामी इंडोनेशिया के रिलीज ऑपरेशन में जुटे भारतिय वायुसेना के जवान टेंट जनरेटर और दवाईयों के साथ 37 मेडिकल टी में पहुंची अर्जन्टीना में समुद्र दट के पास भंसी 10 मीटर लंबी वेल दो दिन बाद करीब 30 लोगों की मदद से निकाला गया ये है ABP News आपको रखे आगे